कि अरे योम स्विस्वागतम आपकल पुरा इतिहास सुना है यूग निदर का और कुछ आनुबूती विए खास करके विष्राम तो मिला होगा क्योंकि लेटे रहना है शवासन करना है राधा रंटा करना है तो विष्राम तो है शितिली करन जो है तो होता है करू जात्य अधिक प्रभावी है, शवासन से कई गुना प्रभावी है, और सोने से भी कई गुना प्रभावी है, और जो शितिली करन है, वो शार्रीक स्तरपे है, भावनीक स्तरपे है, मानसीक स्तरपे भी है, इसलिए उसका परणाम ज़्यादा हता है, दो मैं तो कहीं सकता हूं कि आधा घंटे का योगनीध्राप करेंगे तुँ 3 दंटे की स्लिप का अन्वो करेंगे इतना शित्लिकरंग होता है उससे जाधा होता है लेकिन योगनीध्र का उब्देश शित्लिकरंड नहीं है शितितर्ण इसका तो परणाम है राथमीक परणाम है योगनिद्रा एक मानुसोप्चार है एसे अंगरेजी में साइको थेरपी बोलते हैं तो प्रेसे में कैसे काम करती योगनिद्रा यह तुम्हें आपको बताने मुझें ज्यादा महत्व पुरुण है क्योंकि दूसरी कोई भी प्रक्रिया नहीं योगनिद्रा का प्रणाम होता है वह प्रणाम के लिए दूसरी कोई भी प्रक्रिया किदर भी उपलद्द नहीं है अधुनिक विग्यान के पास बिनेगी इसलिए योगनिद्रा जादा प्रणाम प्यारत है तो योगनिद्रा में क्या होता है कि मन के ऊपर कुछ समस्कार होते हैं कुछ समस्कार निकाले भी जाते हैं कुछ नए भी होते हैं और यह आपको सुनना है कि गुद्धिद्रा का संबन्द मन से जादा है शरीर तो शवासन की अवस्तम है शरीर को कुछ करता है यह आपने भी अनुब किया है कि शर पहले मन को समझना होगा मन को तो अस्तित्व नहीं है जो हम भैचान सके हमारे ग्यानेंद्रियों के सारे मन को हम देख नहीं सकते सुन नहीं सकते यह तो अपको भी पता है लेकिन मन को ना तो नहीं कह सकते हैं मन है तो जरूर मन का अनभोत करते हैं पंचक ज्यानंद्रियों के सारे कुछ अनभो नहीं होता है लेकिन मन का अनभोत होता है मन के प्रणाम तो दिखाए पड़ते हैं इसलिए विज्ञान को भी मन को मानना पड़ता है पर मन के बारे में एक पूरा शास्त्र ऐए, साइकोलोजी तो मन का अनुभो और अभ्यास उसके परणाम के सहरे करते हैं उसके कारे के सहरे भिकरते हैं तो उसकारे के सहरे मन के तीन मुख्य विवाब किये जाते हैं पहला है जागूरत मन उसे एंग्रेजी में conscious mind करते हैं, एंग्रेजी शब्द अधिक परणाम करी है, दूसरा है सुप्त मन, उसको subconscious mind करते हैं, यह सुप्त मन कहा गया लेकिन यह स्वया नहीं होता, यह जागरूत ही होता है, भाशांतर करते समय यह इस शब्द का इस्तिमाल किया गया है, इसलिए ह लेकिन conscious mind और subconscious mind यह बहुत अच्छे शब्द है, और तीसरा है unconscious mind यह आंतरमन, लेकिन आंतरमन के बारे में हम अभी कुछ नहीं सोचेंगे, योगनिद्रा का शुरू-शुरू का संबंद जागरूत मन और सुप्त मन से ही होता है, तो उसके बारे नहीं सुचेंगे हम, कि मस्तिश्क तो शरील को नियंतरित करने वाला है, लेकिन मस्तिश्क को नियंतरित करने वाले जागरूत मन और सुप्त मन है, तो इसका कार्या में समझना है, कि योगनिद्रा के बारे में तो यह बहुत महत्व पुर्ण है, विचार करते हैं, वो जागरूत मन भी करते हैं लेकिन दूसरा गमतुफ परहनका अमरे 5 ज्यानेंरिया हुते लेकिने में 9!". 5 यॉर। जवान है उनकों ज्यानेंरियों कहां जाते हैं क्योंकि ये भाईय विश्व Prie उधार यक्वाइन का ज़नते हैं कीवान्द करद्स स्रेहां। जबान से हम टेस्ट लेते हैं और तशा से सपरशकानबो करते हैं तो इन पाचों इंद्रियों के सारे बाए विश्व में जो कुछ चल रहा है वो हम समझ लेते हैं तो इंद्रियों क्या करते है वह बाहर जो कुछ चल रहा है उसका information देते हैं तो इन्फुर्मेशन टेखनॉलर्जी काけて आयुटी कह तो इन्फुर्मेशन आती है आंक के मद्यम से कान देए निया को इन्फुर्मेशन वो इन्वध मत बदलno फोटाए ।am जागुरूत मन के पास जातीती है है कि मन ही किदर किसी को पतानि लिकिन वह पकिए है और जागुरूत मन में उसको ए Mississippi के पास सआ हैं ऑद्र मस्तिषक रमें इससलने है लेकिन उसके लिए मस्तिश्क को सुप्तमन का साहरा होना अवाशिक है अभी सुप्तमन क्या है तो सुप्तमन हमारी स्मृति है जो हम कुछ अनभों करते हैं पंचय गैनेंद्रियों के साथ जन्म से लेके आज तर वो सब घटना है सुप्तमन में समाल के रखी जाती है मतलब हम जब कंपिटर का काम करते हैं तो स्क्रीन तो बोलेंगे तो हम जागरुतमन के जैसा काम है और सुप्तमन हैं हर्डिस्क इस फ्क्रीन पर फाइल डैर करते यूसको सेभ करते है हैं इस्सले प्रकार की निन क्या की सार्य जागुरोध मन के सारे हम सवानवा करते हैं अधसर्दमान में समाल करें तो वो लॉट करके रखारें लेकिन इस जनमा का फोल्डर तो खोच सकते हैं इसलिए मेरे सुप्तमन में कई फोल्ड होते हैं अनेको विशेव के होते हैं फोल्ड होते हैं सब फोल्ड होते हैं फाइल्स होते हैं जैसे प्रकार हाट डिस्क में हम करते हैं विच्सी प्रकार का मन में होता हैं सुप्तमन में और उसकी information वो मस्तिश्कों को दी जाती है जब मांगी जाती है तब एक ऐसे गटना होती मैं बताता हूं एक full रखा आपके सामने तो आप देखते हैं तो आँख देखती है तो आप उसका चित्र लेती है जिसा camera पर लेकिन आप यह नहीं बताती के full कौन सा है तो आप किवल चित्र बता दिया चित्र है आपके सामने तो चित्र फिर जागरुत मन के पास जाता है जागरुत मन मस्तिश्क के पास भेज़ देता है इंदर भी कुछ से कुछ पता नहीं चलता हो चितर जाता उधों मलूं大व कुछ चितर है खर Ms. के क्या करता है सुपतममंध से संपरगा करता है सभी ज decent के बारे में आपके पास कोई स्मृति है को फूल आपने कभी भी कुछ ग्यान है नहीं तो फिर आप बोलते हैं यह क्या है फूल के जैसे लगता है लेकिन किस प्रकार का फूल है इस प्रकार के आपके रियक्शन होगा यह आपने फूल का अनुवद किया होगा गुलाब का फूल होगा मस्तिश के बार प conviction करें इसके बारे आपके पास है क्या information शुप्तमान ढूमते हैं इस चित्र के बारे में को फॉल्डर उपाइल से फूल्डर कुछ है तो आपने पहले घुलाब का फूल देखा है बहुत समय तो घुलाब के फूल का शित्र को आपके स्मृती में सब्सक्राइब करके एक फोल्डर है उसमें सब इंफर्मेशन मस्तिष्काई पाच जाती है और वो देखता है इसको मालूम पड़ता है तो फिर आप कहते हैं कि हाँ ये गुलाब का फूल है इसकी सुगंद कैसी है आपके स्मृति में है तो आपको स्मृति में ये भी होगा ये देशी गुलाब का फूल है तो इसका घुलकंद भी बना जाता है तो इस सारे विचार आपके मनमाएंगे कि ये क्या है इसका क्या हो क्योंकि आपके स्मुर्दी में है पिरी स्मुर्दी में नहीं होता तो आपको पता भी नहीं चलता क्या है इस प्रकार का कार्य हमेशा चलते रहता है मैंने खाली आग के बारे में उदारण दिया है लेकिन का भी उदारण ऐसा है नाग का भी ऐसा है जबान का भी ऐसा है तो अच्छा का भी इसी प्रकार है इसलिए हमारे मन में स्मृति है इसलिए हम उसके अनुसार हमारी प्रतिक्रिया देते हैं प्रतिक्रिया भी कुछ नहीं होगी अर्शमृति के अनुसर प्रतिक्रिया बदलती जाती है और एक उदारण देना चाहता हूं हमारा आश्रम है तरंबकेश्वर में कुछी से करकी जमीन है यह से जंगल की एरिया है सब तो उदर साप नाग सब आणी होपे हैं तो हमेरे विद्ध्यार्थी आते हैं उनसे कहते हैं यहां साप नाग वगएर है समल के रोग आपने कुछ देखा तो हमारा स्वह सब्सक्राइब करके बता दीजिए तो टीक विद्ध्यार्थी शांको जाता है बाहर तो वहां से नाग आता है तो विद्ध्यार्थी आगे जाता है नाग उसके पास याता है तो उसका पढ़ा करके वह खड़ा हो जाता है जाता है तो वीद्ध्यार्थी देखता है तो क्या देखता है उसका चित्र निकल जाता है मैं देखा मस्टीश से वह सुप्तमन के पास्स得 पूंच गया है सब अम इसमें स Α विषय नहलै तुर बसका देखता है इसमें सब लिखा नहीं चल राएं तो perspectives इसलिए वो घबरा जाता है मतलब उसकी प्रतिक्रिया क्या है घबराने की समझना समझाने के लिए मुझे बहुत समय लगता है लेकिन इंस्टन फ्रेक्शन अफिस एकनमी होता है शरी में नेवर सिस्टेम बहुत फास्ट काम करते हैं अभी उसके साथ एक छोटा बच्चा है कि शवलागना मतलब में नाग के बारे कुछ सुख को है उसका सुख्प्तमन कहता है मसले परास कुछ फोल्डर नहीं तो उसके लिए उसके मनमे कुछ बीचारी नहीं गवरत है और के मनमे कुछ नहीं है क्षिथ hooked up कुछ प्रानी चल रहे बस कि दो और कि प्रत्यक्रियां कि विद्धार्थय प्रतिक्रिय क्या है। एक हैंром तो इन धर्ली एक कर दिद्ध oy sh ashamed नाख पकदने के लिए हमेरे पाड़ी इंस्टुमेंट लेकर आता है वह सब साहingly वह हिम लेके आता है उदर और पुछते हैं किदर है किदर है देखा मेरे तो खूश हो जाता है अभी वह क्यों खूश होता है वह तो वही नाग देखता हैं लेकिन उसके स्मृति में लिखा है कि उसने पहले नाक तो देखा है, मिशेल आये, काटता है, सफ़े उसके स्मृति में, एकन उसे बहुत से नाक पकड़े है, वो पकड़ सकता है आसानी से, ये भी उसके स्मृति में है, तो फिर उसको घबराने क्या हो शकता नहीं, वो सोच्चे कहा चाचा पकड़ लेंगे उसमें क्या है तो उसकी प्रतिग्रह क्या होती है खुशी क्यों होती है पकड़ेंगे नाग पकड़के चोड़ रहेंगे वह घबरत नहीं है और एक अदमी है जो आयरवेद ने तद्निया एक्सपर्ट है उसकी मन्वी यह सब इंफर्मेशन तो है नाग की सब तो वह देखा वही नाग का चित्र देखता है लेकिन उसके मन में क्या आता है अरे हम इसको पकड़के इसका बीश निकाल लिया तो बहुत सारी दवाई बन सकते हैं उसकी बहुत सारे पैसे मिल सकते हैं अभी समझो देखो एक नाग को देखते वे अलग-अलग प्रतिक्र है हमारे विद्धार्ति के अलग प्रतिक्रिया है हमारे स्वनेश्यों के अलग प्रतिक्रिया है और आयुदत के तदने के अलग प्रतिक्रिया है एक चित्रों देखा सब्सक्राइब लेकित प्रतिक्रिया अलग-अलग क्यों है कि मन में अलग-अलग स्मृति है उसकी जो कल अपने अनुवो लेया वही करना है उसी प्रकार करना है लेकिन कल से आज ज्यादा अनुवो आप अच्छी तरह से कर सकोंगे। अरे ओम। हरियोम, कोरोना के प्रभाव से और उसके भय से प्रभावित न होने के लिए और स्वयम की प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए परमहुसे स्वामी सत्यानन्द सरस्वती जी के मारगदर्शन में यह योग निद्रा बनाई गई हैं। साधर करता है डॉक्टर विश्वास मंडली योग विद्या गुरु कूल नाशीक। हरियोम, योग निद्रा के कारेक्रम में आपका स्वागत है। प्रारंब में हम तीन बार उंकार बोलेंगे। उसके लिए आप पदमासन या सुखासन के सिती में बढ़ जाएं। मैं योगकार कहूंगा, आप मेरे साथ ही दो राएंगे। आप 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 अब हम योग निद्रा का अभ्यास प्रारंब करेंगे। आसन की सिती छोड़ दिजिये। हाथ की कलाई में पहिनिवी घड़ी आखों पर लगाया हुआ चश्मा निकाल कर एक और रख दे। यदि कमर पर पट्टा पहना हो तो उसे भी निकाल कर रख दे। जहां तक संभव हो शरीर पर कपड़ों का तनाव कम करें। अब पीठ के बल सिधे लेटते हुए शवासन का अभ्यास अरंब करें। सिर से लेकर पैर तक संपूर्ण शरीर सिधा रखें। दोनों पैरों के बीच लगबक एक फिट का अंतर रखें। एडियों भीत्वर की तरफ और पंजे बहार के और रखें। पैर ढीले चोड़ दें। हाथ सिधे ही रखें। परंतु हाथों को शरीर से 3-4 इंच की दूरी पर रखें। हतेलियों को छत की दिशा में उपर के और रखें। हाथों की उंगलिया अधखुली रहने दे। शरीर को अन्य किसी भी वस्तु का स्परश न वहने दे। मूह बन करें। घरदन को जिस दिशा में चाहे जुखा कर रख सकते है। नासिका द्वारा श्वसन जारी रखे। धीरे धीरे आखे बन कर ले। जब तक की आखे खोलने के बारे में निर्देश प्राप्त न हो। तब तक आखे बंधी रखे। योगनिद्रा का संपूर्णा भ्यास आखे बंध रखते ही करना है। इस तिति में पिलिशरीर में कहीं कोई तनाव या अस्वस्तता हो। तो इसी समय उसे निकालते हुए शरीर को शिथिल करे। कपड़ों का भार या तनाव महसूत होता है तो उसे भी दूर कर ले। एक दीर्ग सांस ले तथा धीरे धीरे सांस चोड़े। सांस चोड़ते समय यह कल्पना करें कि शरीर की सारी व्याधियाव, चिंताएं और तनाव शरीर से बाहर जा रहे हैं। पुनाह एक बार दीर्ग सांस ले। सांस लेते समय यह कल्पना करें कि इस विश्व की चेतना शक्ति हमारे शरीर में सांस के साथ प्रवेश कर रही है। धीरे धीरे पूर्ण सांस चोड़े। ततह पुना कल्पना करें कि सांस चोड़ते समय हमारे शरीर की व्याधियां, चिंताएं और तनाव दूर दूर जा रहे हैं। सांस चोड़ते समय शरीर अधिक-धिक धीला पड़ता जा रहा है। ऐसी कलपना करें कि प्रत्यक श्वसन के साथ शरीर और भी अधिक धिला पड़ता जा रहा है शरीर की शिथिल अवस्था में निद्रा दिन होने की प्रवर्ति होती है नीन दाने के पूर्वर जो अवस्ता होती है वैसी ही अत्यनत शिथिल अवस्ता पैदा हो जाती है तथा नीन लगने की संभावना रहती है इसलिए आपको जाकते रहने का निश्चे करना आवश्यक है मन ही मन में कहें इस अभ्यास के समाप्त होने तक मैं पूर्णतया जाकते रहूंगा, सोऊंगा नहीं इस अभ्यास के समाप्त होने तक हम पूर्णतया जाकते रहेंगे, सोएंगे नहीं प्रारंब में बहर से आने वाली आवाज की और प्रैतन पुर्वक ध्यान दे दूर से कही ध्वनी आ रही है तो उसे सुनने का प्रयास करे ये ध्वनी कहां से आ रही है तथा इसका क्या अर्थ है इस विशे में कदापी न सोचे केवल टतस्त भावना से इन दूर से आ रही ध्वनी को सुनने का प्रयास करे अब धीरे धीरे अपना ध्यान इसी कमरे से आने वाली ध्वनी की ओर केंद्रित करे अन्य ध्वनियों की ओर से अपना ध्यान हटा दे इस कक्ष में आपको दिया जा रहा निर्देश सुनने का प्रयास करे अपना संपुर्ण ध्यान इने निर्देशों की ओर केंदरित करें आपको यहाँ पर दिये जा रहे निर्देशों का पालन करना है आप जितनी एकाग्रता से इन निर्देशों का सुनेंगे उतनी ही एकाग्रता से उसका पालन भी कर सकतो है इसलिए केवल इन निर्देशों की ओर ही ध्यान के निरित करें योगनिद्रा में आप श्रवण तथा सावधानी इन दोनों के द्वारा ही कारे करते रहेंगे इसलिए आपको प्राप्त होने वाले निर्देशों को सावधानी पूर्वक श्रवण करना तथा एकागर मन से उसका पालन करना योगनिद्रा का अत्यांत महत्वपूर्ण अंग है आपको प्राप्त हो रहे निर्देशों का विशलेशन अथा उनमें परिवर्तन न करे यदि ऐसा करेंगे तो आपको अंतर्मुख होने में अधिक समय लगेगा इसलिए निर्देशों का श्रद्धा पूर्वक अनुसरन करें अन्य प्रकार के विचार यदि मन में आएं तो उनकी और भी धान न दें अभ्यास जारी रखें शरीर को अचल और स्थिर रखने का प्रयास करें शरीर शिथिल हो रहा है विश्राम कर रहा है ऐसी कल्पना करें मन ही मन में कहें ओम तथा यह कल्पना करें कि ओम के उच्चारन के साथ आपका संपूर्ण शरीर शांत एवं शिथिल हो रहा है पुना एक बार मन में कहें आपका शरीर और भी अधिक शिथिल होते जा रहा है पहर से लेकर सिर्थक संपूर्ण शरीर धीला पड़ता जा रहा है शिथिल हो रहा है तनाव कम हो रहा है और भी कम हो रहा है अब बहुत कम हो गया है आप योगनिद्रा का अभ्यास कर रहे हैं मनी मन कहे मैं योगनिद्रा का अभ्यास कर रहा हूँ इस अभ्यास के दावरान मैं नींद नहीं आने दूंगा इस अभ्यास के समापत होने तक मैं जाकता रहूंगा मैं सभूंगा नहीं, मैं पूर्ण तया जाकते रहूंगा योगनिद्रा के इस अभ्यास में आपको एक चोटा सा संकल्प करना है योगनिद्रा करते समय शर्द्धा पूर्वक अन्तक करण से किया गया यह संकल्प आपके भावी जीवन में आपके लिए अवश्य ही लाबदायक सिद्ध होगा इस पर पूर्ण विश्वास करें अब आपके द्वारा तय किया गया संकल्प उसका अर्थ ध्यान में रखते हुए एकाग्र चित्त से मन ही मन तीन बार धोराएं संकल्प का यही वाक्य किसी पटल पर लिखे वाक्य के समान आपकी आँखों के समक्ष दिखाई दे रहा है इसे तीन बार मनी मान धोराना है हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहधिक उसके प्रकोप का डर बढ़ रहा है इसे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मुझे योगा अभ्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहाधिक उसके प्रकोप का डर बढ़ रहा है इसे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मुझे योगा अभ्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहाधिक उसके प्रकोप का डर बढ़ रहा है इससे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मुझे योगा ब्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है योगनिद्रा में जागृत होने वाले आपके मानसिक सामर्थे के बल पर यह संकल्प अवश्य ही सिद्ध होने वाला है अब हम अववयव ध्यान का प्रारम्ब करेंगे स्वयम के प्रत्यक अववयव का दर्शन आप अपने मन के द्वारा करेंगे तथा प्रत्यक अववयव को शितिल करेंगे मैं एक-एक करके अवयव के नाम का उच्चारण करूंगा तथा आपको स्वयम के मन से उस अवयव तक पहुचना है उस अवयव को अन्भो करना है तथा उस अवयव और उसकी मांस्पेशियों वतांत्रिकाओं को शितिल करने का प्रयास करना है मन की सहयता से उसे अधिक अधिक शितिल किया जा सकता है उस अवयो के पास अधिक समय तक रुखना नहीं है आपको तुरंत ही दूसरे अवयो की ओर जाना है इस प्रकार से आप अवयो ध्यान का प्रारंब करेंगे शरीर के दाईनी ओर ध्यान दे दाईने हाथ की और ध्यान दे, दाईने हाथ की अंगलियों के तिरब ध्यान दे दाईने हाथ के अंगुठे को आखों के सामने रखे उसे धिला चोड़ने का प्रेयास करे अंगुठे के समीप की अंगली, मद्ध्य अंगली, अनामिका, करांगुली और कलाई के पेशियां धिला करते जाना है दहीने हत की कोहनी दहीने हत की भुजा की पेशियों को धिला कर दे अब दहीने कंदे की और ध्यान दे दहीने कंदे की पेशियों को धिला छोड़े मक्ष की उदर की दहीनी और ध्यान दे तता वहां की पेशियां शितिल करें कमर का दाहिना भाग और इसके पस्चात दाहिने पेर के और ध्यान दे दाहिना जंगा उसकी पेशियों को शितिल करें दाहिने पेर के घुटने, टकने का भाग, पिंडलिया, एडिया, तल्वे, पेर का अंगुठा अंगोठे के बगल की उंगुली, मध्य उंगुली, चौतिय उंगुली, अंतिम उंगुली सभी मास पेशियों को ढिला चोड़ने का प्रयास करें इस प्रकार दाहिने हाथ से लेकर दाहिने पैर तक का संपूर्ण धाहिना भाग का शितिल करण हो चुका है अब शरीर के बाय भाग की और ध्यान दे, बाय हाथ की और ध्यान दे, बाय हाथ का अंगोठा शितिल करें अंगोठे के समिट की उंगुली, तरजनी शितिल करें, मध्यमा, अनामिका, करांगुली, आदे उंगलियों की मास पेशिया शितिल करें बाये हाथ की कलाई की पेशियां सितिल करें, बाये हाथ की कोहनी सितिल करें, बाये हाथ की भुजा की पेशियों को सितिल करें, बाया कंधा, वक्ष एवं उधर का बाया भाग सितिल करें, कमर का बाया भाग ढिला चोड़ें, बाये पैर की ओर ध्यान दें, बाये पैर की पास के अंबुली, मध्य के उंबुली, चवत्य उंबुली, कराम उली, शिथिल करने का प्रयास करें। इस प्रकार बाये हाथ के लेकर बाये पैर तक संपूर्ण भाग शिथिल हो चुका हैं। शरीर के प्रुष्ट भाग की ओर ध्यांदे, धाइना कंदा, बाया कंदा, मेरुदंडर, कमर से लेकर गर्दन तक की सभी कशेरुकाओं को शितिल करें उदर के प्रुष्ट भाग की स्थित कशे रुकाओं को सितिल करें वक्ष के प्रुष्ट भाग में स्थित कशे रुकाओं को तथा गर्दन की कशे रुकाओं को सितिल करने का प्रयास करें इस प्रकार शरीर का प्रुष्ट भाग भी पूर्णत यान सितिल हो चुका है मस्तक की पेशियों को शिथिल करें, बाई और दाई भोवें, बाई पलक, दाहिनी पलक, पूर्ण रूप से शिथिल करें, आखें बंद रखते हुए, पलकों तथा पुतलियों को तनाव से मुक्त करें, बाई आख की पुतलियों को शिथिल करें, दाहिनी आख की पुतलियो दहिना गाल, ठोड़ी, होट, दांत, शितिल करें, दातों को एक दुसरे पर कस करना रखें, उन्हें अलग-अलग ही रखें, अर्थात आपको जबड़ी की पेशियों को शितिल करना होगा, मुक के भीतर स्थित ज्वा को भी शितिल करे ज्वा पर भी तना होता है ज्वा को शितिल करने पर ज्वा के भार का भी आपको अनवो होगा संपूर्ण शरीर को आपने शितिल कर लिया है सभी मास पेशियों को आपने ढिला चोड़कर शितिल किया है पर उन्तों फिर भी हो सकता है कुछ पेशियों में पुना तना उत्पन हो गया हूँ इसलिए एक बार पुना शरीर के और ध्यान देकर उन पेशियों को शितिल करने का प्रयास करना है दाइना हात, शरीर का दाइना भाग, दाइना पैर, बाया हात, शरीर का बाया भाग, बाया पैर, शरीर का प्रुष्ठ भाग, संपूर्ण शरीर का अग्रभाग, गरदन, चेहरे की सभी पेशियां, मस्तक से लेकर जुवा तक की सभी पेशियों को शिथिल करें अब तक आपका शरीर पूर्ण तया शितिल हो चुका है परंतु नीन नहीं लगी है श्वसन अधिक-अधिक मंद होता जा रहा है शरीर की संपूर्ण पेशया शितिल हो जा रही है संपूर्ण पेशया शितिल हो चुकी है तथा श्वसन भी अधिक अधिक मंद हो रहा है शरीर जितना अधिक शितिल होगा श्वसन उतना ही मंद होते जाएंगा इस श्वसन की ओर ध्यान गेंदरित करने का प्रहास करें परंतु इस श्वसन पर किसी भी प्रकार का नियंतरण न रखें साक्षी भाव से तटस सता पुर्वक इस श्वसन की ओर देखने का प्रहास करें श्वसन करते समय उदर की लयवद्ध गती होती है उस ओर ध्यान दे सास की गती मंद मंद सी हो रही है पेट भीतर की ओर जाते समय सास बाहर निकलती है तथा पेट बहार की ओर जाते समय, सांस भीतर जा रही है पेट की इस गती को ध्यान से देखने का प्रयास करे उदर की इस गती की गिनती करना है श्वसन की ओर ध्यान देते हुए श्वसन ध्यान का आवरतन आपको पूर्ण करना है श्वसंद की ओर ध्यान देते समय आप पेट की गती की गिनती करेंगे लेकिन गिनती उल्टे क्रम से प्रावंब करेंगे 27 से लेकर एक तक गिनती करते जाना है पेट बहर की ओर और सास अंदर की ओर जाती है तो 27 पेट भीतर की ओर जाते समय सास बहर आती है पुना पेट बहर की ओर आती है तो 26, पेट भीतर तो सांस बहर इसी क्रम से हमें सक्ताविस से लेकर एक तक स्वयम के श्वसन को पेट की गती के माद्यम से गिनना है गिनती करती के लिए परयाप्त समय हो इसलिए 2.5 मिनिट तक कोई भी सुचनाएं नहीं दी जाएगी उसके बाद ही पुना सुचनाएं दी जा सकती है झाल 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 अब आप इस श्वसंद की गिंति को रोग दें स्वयम की शरीर की और ध्यान दे शरीर अधिक अधिक शितिल होता जा रहा है शरीर के अत्यन्त शितिल हो जाने के कारण आपको शरीर की जड़ता का अनुव हो रहा है शरीर अधिक अधिक भारी हो रहा है शरीर का भारीपन आप महसूस कर रहे है आपका शरीर इतना भारी हुआ है कि मानों आपका शरीर जमिन के भितर जा रहा है अब धीरे धीरे जड़ता कम हो रही है धीरे धीरे शरीर हलका होने लगा है आपका शरीर हलका हो रहा है मानो जैसे वह हवा में तैर रहा हो आपका शरीर अत्यनत हलका हो रहा है आपको ऐसा प्रतित हो रहा है कि मानो आप हवा में तैर रहे है अब आपका ध्यान शरीर के ओर से हटा कर मेरी सुचनाओं की ओर केंदरित करें मैं कुछ दुरुष्चों के विशय में वर्णन करूंगा उन दुरुष्चों को आपकी बंद आखों के समक्ष साकार करने का प्रयास करना है आपका मन अंतरमुख हो गया है इसलिए इन दुरुष्चों अत्वा प्रसंगों को आपके मनच चक्षों के समक्ष साकार करना सरर होगा आखें बंद होने की सिती में ही उन दुरुष्चों को देखने का प्रयास करें जिस प्रकार स्वप्न देखते हैं उसी प्रकार ये दुरुष्य आपको दिखाई देंगे इस समय आप स्वयम की स्मरण शक्ति अन्वव कल्पना पथा अन्य भावनाओं को जागुरुत कर उन दुरुष्यों को बाड़ी की से ध्यान पुरुवक देखने का प्रयास करें कुछ मैने पहले आपका जीवन अच्छा चल रहा था थोड़े उतार चड़ाव थे लेकिन ज़्यादा मुश्किल नहीं हो रही थी आपकी व्यावसाईक प्रगति हो रही थी आपका घर परिवार अच्छा चल रहा था फरवरी मैने के शुरुवात में एक खबर मिली कि चीन में कोरोना नमक एक वाइरस आया है और स्थिती गंबीर हो रही थी आपने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया धीरे धीरे वाइरस दुनिया भर में फैल गया वाइरस ने उग्र रूप धारण कर लिया और कई देशों में उदम मचाना भी शुरू कर दिया आपको भी इसकी गंबीरता का एहसास होने लगा उस पर कोई दवा का उत्पादन नहीं किया गया था इसलिए संपरकसेच बचना यही एक मात्र रास्ता था इसकी लिए देश स्तर पर प्रयाश चुरू किये गए सब कुछ बंद हो गया और सभी लोग घर में बंद हो गए घर से बाहर भागने वाले सबी लोग घर में रहने लगे इसका समाधन क्या है क्योंकि संपरकसे बचना इसे फैलने से बचाने का एक अच्छा रास्ता है तेकिन इसका विरोध कैसी किया जाए जब तक प्रभावी दवा नहीं निकलाती है तब तक इसका कोई इलाज नहीं है सही दवा का अभी तक पता नहीं चला है उसके लिए प्रयोग चल रहे हैं इसलिए अभी आपकी जिम्मेदरी क्या है इसमजलो कोरोना की तरह हमारे आसपास कई वायरस हमेशा होते हैं कभी-कभी वे हमारे शरीर में भी प्रवेश करते हैं लेकिन आप इससे पीडित नहीं होते हैं क्योंकि आपके शरीर में जो एक बल है जो उन दुश्मनों से लड़ने के लिए तयार है वो उन शत्रूओं का नाश करता है इसे रोगपरतिरोधक या इम्यून सिस्टिम कहा जाता है यह शक्ति जितनी प्रभावी होती है आपकी सुरक्षा उतनी ही बहतर होती है यह इम्यून सिस्टिम आपके शरीर में भी उपस्ति थाए है इस सेना को बचाय रखना और इसकी क्षमता को बढ़ाना आपके ही हतों में है और आपके लिए एक सकारात्मक पक्षय है कि आप योगा भयास कर रहे है जो आपकी रोग प्रतिकरोधक शक्ति को बढ़ाने के लिए उपयूगता है आपके योगा भयास ने आपकी शक्ति को बहत प्रभावी बना दिया है इही कारण है कि आप कोरोना से डरते नहीं है आपकी तैयारियों को ध्यान में रखते हुए यह कोरोना ही आपके शरील में आने के हिम्मत नहीं कर सकता क्योंकि यदि वो शरील में प्रवेश करें तो आप उसको तुरंत नश्ट करने के लिए तैयार है इसलिए आप कोरोना से नहीं डर रहे है शायद कोरोना ही आपसे डरता है इसके लिए आप नियमित रूप से योगा भ्यास कर रहे है यह निश्चित है कि कुछ दिनों में आपका दैननीक जीवन ठीक होने वाला है आप इस बारे में निश्चिंत है इसलिए चिंता ना करे चिंतन करे यह निश्चित है कि कुछ दिनों में आपका दैनीक जीवन ठीक होने वाला है आप इस बारे में निश्चिंत है इसलिए चिंता ना करे, निश्चिंत रहे इसी विचार से आप यह योगोनिद्रा का भी अभ्यास कर रहे है अब दुर्श्यदर्शन की इस प्रक्रिया को समाप्त करना है आपका शरीद अत्यंत शिथिल हो गया है मन अभी पूर्णतया शांत तथा अंतरमुख भी हो गया है मन की इस अवस्था में आप प्रारंब में किये गए संकल्प को पुना दोराना है संकल्प जैसा प्रारंब किया था उनी शब्दों में वैसा का वैसा ही दोराना है संकल्प का वाक्य अब पुना आखों के सामने स्पष्ट दिखाई देने लगा है आखे बंद किये हुए ही मन ही मन शर्दापुर्णा अंतक करण से तीन बार संकल्प का उच्चारण करे हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहधिक उसके प्रकौप का डर बढ़ रहा है इसे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मझे योगा ब्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहधिक उसके प्रकौप का डर बढ़ रहा है इससे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मझे योगा ब्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है हर जगह कोरोना पहल रहा है इससे बेहधिक उसके प्रकौप का डर बढ़ रहा है इसे निपटने में मेरी मदद करने के लिए मझे योगा ब्यास करना उपयोगी लगता है इसलिए मैं कोरोना और उसके डर दोनों से अलग हो गया हूँ बेशक कोई भी मेरे शरीर और दिमाग को संक्रमित नहीं कर सकता है योग निद्रा के इस अभ्यास से आपके मनस सामर्थे में बहुत अधिक वृद्धी हो चुकी है तथा इस सामर्थे के आधार पर आपके द्वारा किया गया यह संकल्प निश्चत रूप से पूर्ण होने वाला है आपका संकल्प अवश्य ही पूर्ण होगा आपका ध्यान पुना श्वसन की और ले जाए नासिकाग्र के द्वारा इस श्वसन का अन्हों हो रहा है जाने अन्जाने में हो रहे इस परश को जानने का प्रयास करे श्वसन के इस परश से अपना ध्यान अप उदर की और ले जाए उदर की गतिविधी मंद गति से हो रही है अब उदर की गतिविधी की ओर से अपना ध्यान शरीर के ओर ले जाए अपने शरीर को कुछ ही समय पूर्व, अपने अत्याधिक शितिल किया था ये शरीर भूमी पर शान्त एवं स्थिर रूप से लिटा हुआ है इस शरीर का स्मरण करें तथा मनी मन में ओम का उच्चारण करें इस उच्चारण के साथ सिर से लेकर पैरों तक के संपूर्ण शरीर का मन में ध्यान करें जिस भूमी पर आप लेटे हैं उसका स्मरण करें कुछ समय पूर्वा आपने इसी स्थान पर योग निद्रा का अभ्यास आरंब किया था आसमास के वातावरन का अन्भो करने का प्रयास करे संपूर्ण शरीर को क्रमा नुसार धीरे-धीरे पूर्व सित्य में लाना है कुछ समय पहले ही हमने शरीर को शित्यल किया था अब आप पुना जागरुत करेंगे चेहरे के सभी पेशियों को जागरुत करें शरीर का अगर भाग जागरुत करें शरीर का प्रुष्टबाग बाया पर से लेकर बाया हाथ अर्थात बाया भाग जागुरुत करे ततब पश्चात शरीर के दाहिने भाग की और द्यान दे दाहिने परसे लेकर दाहिना हाथ अर्थात संपूर्ण दाहिना भाग जागुरुत करे इस प्रकार आपका संपूर्ण शरीर अब जागुरुत हो चुका है सभी अवयोव में जागुरती उत्पन्न हुई है इस अवस्था से अब धीरे धीरे हिलते हुए योग निद्रा का अभ्यास समाप्त करना है हाथों की उमलियों को हिलाए हाथों को थोड़ा सा तान कर सिधा करे पैरों के उलियों को भी हिला कर पैरों को तान ले, अभी धीरे से घर्दन सिधी करे, हात शरीर के नजदिक लाए, दोनों पैर पास-पास कर ले, आखे अभी बंद हैं, शरीर अप पूर्णतया जागरूत हो गया है, धीरे धीरे उटकर बैठे, दोनों हतिलियों को आखो पर रखे, आखों को ढखकर रखते हुए, आखे कोले, धीरे धीरे हात नीचे करे, इस योगनिद्रा के नित्या अभ्यास से आपका जिवन मंगल में हो, इस प्रार्थना के साथ योगनिद्रा का अभ्यास समाप्त हो रहा है, हरे ओम तच्छत